हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में कंप्यूटर का हम लोग सेकंड टॉपिक देख लेते हैं। इसमें हमें पढ़ना है use of ICT in education and studies, मतलब शिक्षा में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी की क्या उपयोगिता है। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो इसके बारे में जान लेते हैं कि क्या उपयोगिता है शिक्षा में, ठीक है, ICT की। तो सबसे पहले है पॉइंट आपका सूचना संवहन। ठीक है, देखिए सेम ही पॉइंट्स हैं, आप किसी एक के भी याद कर लेंगे ना तो किसी में भी लिख सकते हैं। ये ICT की सब उपयोगिता हो जाएगी, चाहे आप शिक्षा में पूछी जाए चाहे किसी और चीज़ में पूछी जाए, तो आप इन पॉइंट्स को लिख सकते हैं। ठीक है, तो पहला है सूचना संवहन। तो सूचना संवहन का मतलब ये होता है कि सही समय पर सही व्यक्ति तक सूचना अगर पहुँच जाती है तो उसी को कहते हैं हम सूचना संवहन, मतलब सूचना का आदान प्रदान करना। ठीक है, जिससे आप अपनी बात पहुँचाना चाहते हैं वो वहाँ तक पहुँच जाए, यही सूचना संवहन है। और ICT की मदद से सही समय पर कोई भी सूचना किसी भी व्यक्ति तक पहुँच सकती है। ठीक है, तो ये एक उपयोगिता है ICT की। ठीक है, एजुकेशन में क्या होता है कि मान लिया एडमिट कार्ड जो आते हैं आपके, अगर टाइम पे नहीं आएगा तो आप पेपर नहीं दे पाएंगे, आपका पूरा फ्यूचर का सवाल होता है। तो ICT की मदद से ही तो एडमिट कार्ड आ रहे हैं। ठीक है, कितनी जल्दी पहुंच जाते हैं, टाइम से पहुंच जाते हैं। अगर दो दिन भी पहले पहुंचना होता है तो पहुंच जाता है। ठीक है, ऐसा नहीं होता कि एग्ज़ाम आने के बाद पहुंचे एडमिट कार्ड। ठीक है, तो ये ICT की हेल्प की वजह से ही हो रहा है। दूसरा है शैक्षिक नीति निर्धारण। ठीक है, जब भी हम कोई शैक्षिक नीति वगैरह बनाते हैं, ठीक है, उनका निर्धारण करते हैं, तो उसमें भी हम ICT का यूज़ करते हैं। आप देख रहे हैं शैक्षिक नीति, जो शिक्षा की नीति आती रहती है, ठीक है, अभी हाल ही में आई है शिक्षा नीति। ठीक है, तो ये सब किसके आधार पर बनाई जाती हैं, सब ICT की मदद से बनाई जाती हैं, इनका बहुत इंपॉर्टेंस होता है। तीसरा है कि परीक्षा मूल्यांकन। ठीक है, तो परीक्षा मूल्यांकन जो होता है उसमें भी हम ICT की मदद लेते हैं। आप OMR सीट को जानते होंगे, अच्छे से नाम सुना होगा। ठीक है, आजकल जो भी पेपर हो रहे हैं वो OMR सीट पे हो रहे हैं। ठीक है, तो उसमें हम लोग क्या नाम गोली वगैरह फिल करते हैं, या हम लोग ऑनलाइन जो एग्ज़ाम दे रहे हैं, सीटेट वगैरह का एग्ज़ाम जब ऑनलाइन होने लग गया है, या किसी और चीज़ का पेपर जो ऑनलाइन होने लगा है, इन सभी में हम ICT का यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, अगर सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी नहीं होती तो हम ये चीज़ें नहीं कर पाते। ठीक है, जो भी पेपर होता है उसकी घोषणा हम कर देते हैं, ठीक है, सरकारी रिजल्ट पे, या कोई भी रिजल्ट आता है या एडमिट कार्ड आता है, तो इन सभी की घोषणा किसमें हो जाती है, इंटरनेट की मदद से हम लोग कर देते हैं। ठीक है, परिणाम भी आ जाता है, रिजल्ट वगैरह। तो इन सभी में किसका यूज़ हो रहा है, ICT का यूज़ हो रहा है। और किसमें हो रहा है, तो एजुकेशन एवं स्टडीज़ के पर्सपेक्टिव से हो रहा है। ठीक है, फोर्थ पॉइंट है शैक्षिक प्रशासन। शैक्षिक प्रशासन से मतलब है जितनी भी सूचनाएं होती हैं शिक्षा से रिलेटेड, ठीक है, उन सभी को हम लोग इकट्ठा करते हैं, आंकड़ों का निर्माण करते हैं। ठीक है, उसके बाद फिर उन्हें सबके सामने पब्लिश करते हैं उन आंकड़ों को। ठीक है, जितना भी शैक्षिक प्रशासन होता है इसमें भी हम ICT का यूज़ करते हैं। ठीक है, कि कितने स्टूडेंट्स इस बार एग्जाम में बैठने वाले हैं बोर्ड के, ठीक है, कितने पास हुए, कितने फेल हुए, क्या परसेंटेज रहा, ये सभी में हम ICT की मदद लेते हैं। फिर पांचवा पॉइंट है अभिलेखीकरण। अभिलेखीकरण से मतलब है कि सारे अभिलेख, ठीक है, तो अभिलेख सारे तरीके जितने भी हम अभिलेख बनाते हैं एक विद्यालय में ज़रूरी होते हैं, उन सभी में हम ICT की मदद लेते हैं। जैसे रिजल्ट वगैरह अगर हम बना रहे हैं किसी भी स्कूल का, ठीक है, डायरी मेंटेन कर रहे हैं स्कूल की, या नोट पैड वगैरह में जो हमें डेली नोट करनी होती चीज़ें, ठीक है, तो Computer वम्प्यूटर इन सभी की मदद ले रहे हैं अभिलेखीकरण में, ठीक है, तो इसमें भी ICT का यूज़ हो रहा है। फिर सिक्स पॉइंट है दूरस्थ शिक्षा प्रणाली। दूरस्थ शिक्षा प्रणाली से मतलब है कि आजकल जो टीचर्स होते हैं वो एजुकेशन अपने घर बैठकर दे सकते हैं, जैसे मैं दे रहा हूँ आपको, ठीक है, आप पढ़ रहे हैं यूट्यूब के माध्यम से, तो ऑनलाइन एजुकेशन जो होती है वो काफ़ी चल रही है, कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए आजकल मीटिंग वगैरह हो रही है, तो इन सभी में किसका यूज़ है, ICT का यूज़ है, ठीक है, कि वीडियो कॉल पर जो टीचर होता है वो पढ़ाता है या ऑनलाइन जो चीज़ें रहती हैं उनसे, उनके माध्यम से टीचर पढ़ाता है, तो इन सभी में ICT का ही यूज़ है, ठीक है। तो ये उपयोगिता हो जाएगी शिक्षा में, ठीक है, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी की। इन पॉइंट्स को आप अच्छे से याद कर लें, इन्हें आप लिख सकते हैं। अब चैप्टर दो है कि शिक्षकों के लिए ICT का मतलब, शिक्षकों को लेकर ICT का क्या मतलब है, क्या इंपॉर्टेंस है, वो बताना है हमें, ठीक है। तो शिक्षक अक्सर ICT का उपयोग नियमित कार्य यानी कि रिकॉर्ड रखने, लेसन प्लान बनाने, सूचना प्रस्तुतिकरण में, इंटरनेट पर बुनियादी जानकारी की खोज के लिए करते हैं, ठीक है। तो शिक्षक ICT का यूज़ किसमें करते हैं, तो रिकॉर्ड रखने में करते हैं, लेसन प्लान बनाने में करते हैं, सूचना को प्रस्तुत करना होता है तो करते हैं, इंटरनेट पर जो बुनियादी जानकारी उसे प्राप्त करने के लिए करते हैं, ठीक है। आज के समय शिक्षक ज्ञान की वृद्धि के लिए ICT का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। शिक्षकों का भी तो ज्ञान बढ़ रहा है, अगर उन्हें कोई नई चीज़ चेंजमेंट करना होता है, अगर मान लीजिए कि सिलेबस बदल जाता है, चेंज हो जाता है, तो उन्हें भी बदलना पड़ता है उस तरीके से, ठीक है, क्या क्या चीज़ें लेकर आनी, कैसे पढ़ाना है, किन विधियों का यूज़ करना है, तो इन सभी में वो ICT की मदद लेते हैं। तो अपने ज्ञान की वृद्धि के लिए भी वो ICT का यूज़ करते हैं। अब इसमें जो पॉइंट्स हैं उन्हें देख लेते हैं। तो पहला कि शिक्षक कार्य की कार्य कुशलता में वृद्धि, ठीक है, जो शिक्षण कार्य होता है, जो टीचिंग होती है, जो वो टीचिंग कर रहे हैं, तो उसमें भी थोड़ी सी अच्छापन आ जाता है कि थोड़ा अच्छे से पढ़ाने लग जाते हैं, कार्य कुशलता जो होती है वो थोड़ा और अच्छी हो जाती है, ठीक है, वो अच्छे से प्रभाव डाल सकते हैं। अब उन्हें पता चलेगा कि अगर वो कोई टॉपिक पढ़ा रहे हैं तो क्या कोई जिप फाइल है या इमेज वगैरह वो डाउनलोड कर सकते हैं गूगल से, उसके माध्यम से थोड़ा सा और अट्रैक्टिव करके चीज़ों को पढ़ा सकते हैं, बता सकते हैं, कोई वीडियो डाउनलोड करके दिखा सकते हैं बच्चों को, उसके माध्यम से पढ़ा सकते हैं। तो ICT का यूज़ है, उसके माध्यम से क्या कर रहे हैं वो थोड़ा सा प्रभाव डाल रहे हैं, ठीक है। फिर दूसरा है कि शिक्षक के कार्य में सरलता। तो ICT की मदद से जो शिक्षक का कार्य है वो भी काफ़ी सरल हो गया है। पहले क्या है कि अगर Computer के बारे में पढ़ा रहे हैं, उसके भागों के बारे में पढ़ा रहे हैं, तो पहले Computer का चित्र बनाएंगे वो, ठीक है, अपने साथ लेकर आएंगे माउस वाउस और सीपीयू वगैरह सभी का चित्र बनाएंगे। अब क्या है कि एक खाली फ़ोटो डाउनलोड करनी पड़ती है Computer से, Computer की फ़ोटो डाउनलोड कर लो और उनके भाग वगैरह सारे दिखा दो, ठीक है। तो काफ़ी काम सरल हो गया है, ठीक है, कि ICT के द्वारा छात्र किसी भी विषय से संबंधित ज्ञान विशेष को सीडी, रेडियो, Computer, इंटरनेट के माध्यम से सरलता से प्राप्त कर सकते हैं। तो टीचर का कार्य सरल ही हो गया है काफ़ी।
फिर तीसरा पॉइंट है कि समय की बचत। टीचरों का जो समय है वो भी काफ़ी बच जाता है, ठीक है। अगर वो मान लीजिए चित्र वगैरह बना रहे हैं, कोई मॉडल वगैरह तैयार कर रहे हैं बच्चों को दिखाने के लिए, तो कितना टाइम जाएगा आप खुद सोचिए। कम से कम तीन से चार घंटे चले जाते हैं उनके। मैं ही अगर वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, तो अभी तीन से चार घंटे चले जाते हैं वीडियो बनाने में। और अगर आप विद्यालय जाके पढ़ाएँगे, ठीक है, तो विद्यालय जाने में पहले आप मॉडल वगैरह तैयार करेंगे, notes तैयार करेंगे, फिर जाएँगे वहाँ पर, फिर प्रेजेंटेशन देंगे, ठीक है, लेसन प्लान तैयार करेंगे, तो काफ़ी ज़्यादा टाइम जाता है। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, टाइम काफ़ी आपका बच रहा है। फिर फोर्थ पॉइंट है कि दूर शिक्षा में सहायक है कि आप दूर कहीं दराज जगह बैठे हैं और वहाँ से शिक्षा दे रहे हैं, तो बच्चे भी जो हैं पूरे यूपी में फैले हुए हैं, वहाँ से शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, सब अपनी अपनी जगह से कर रहे हैं घर में बैठ के, ठीक है। ऐसा तो नहीं है कि कोई गोरखपुर का है तो आप गोरखपुर जाके पढ़ा रहे हैं, कोई आगरा के तो आगरा जाके आप पढ़ा रहे हैं, ठीक है, कानपुर का है तो कानपुर जाके पढ़ा रहे हैं। तो आप एक जगह पर स्थित हैं और जो बच्चे हैं वो दूर दूर से चीज़ों को देख रहे हैं, ठीक है, तो ये फ़ायदा है। फिर है कि नवीन शोध कार्य में सहायक, ठीक है, जो रिसर्च वगैरह होती हैं, नई नई चीज़ें आती हैं, जैसे नई शिक्षा नीति आई, उसमें जो चेंजमेंट हुए हैं वो बच्चों को बताना, ठीक है, उनके बोर्ड एग्ज़ाम में कुछ चेंजमेंट होगा उनके बारे में पढ़ाना, ठीक है, या कोई नई रिसर्च करनी किसी चीज़ के बारे में, या कोई नई रिसर्च आई है, तो इन सभी में सहायता मिलती है ICT की मदद से। तो ये सारे टीचर्स को लेकर ICT के फ़ायदे हैं, ठीक है, इन पॉइंट्स को आप लिख सकते हैं, इंपॉर्टेंस जो भी है। तो अब हम देख लेते हैं शिक्षक के व्यावसायिक विकास में ICT का यूज़, ठीक है, कि कैसे जो टीचर है उसका व्यावसायिक विकास होता है ICT की मदद से। तो पहला है कि ICT शिक्षण अधिगम को संचालित करने के लिए शिक्षकों को बल प्रदान करता है, उनमें विषय वस्तु संबंधी क्षमताओं के विकास के साथ साथ उपकरणों के संचालन का ज्ञान प्रदान करता है, ठीक है। जो ICT है किसमें मदद करता है, तो शिक्षण अधिगम जो है, जो टीचर पढ़ा रहा है तो उसे कंटिन्यू करने के लिए हेल्प करता है, ठीक है, टीचरों की। दूसरा क्या है कि उसका जो विषय वस्तु संबंधी जो क्षमताएँ होती हैं उनका विकास करता है, ठीक है, उनको डेवलप करता है, ठीक है। और जो उपकरण के माध्यम से पढ़ाना है ये भी टीचर्स को बताता है कि कैसे आप उपकरणों की मदद से आप चीज़ों को पढ़ा सकते हैं, सरल कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें ICT मदद करती है, ठीक है। दूसरा कि ICT शिक्षक के शिक्षण शैली में नवीनता तथा नवाचार लाता है। अब मान लिया कोई टीचर है जो अभी भी पुराने ढंग से पढ़ा रहा है, ठीक है, पारंपरिक जो शैलियाँ होती हैं उनके आधार पर ही पढ़ा रहा है, कुछ भी चेंजमेंट नहीं कर रहा है, लेकिन ICT मदद करता है कि पहले आप जैसे पढ़ा रहे थे बच्चों को अभी वो क्लियर नहीं हो रहा है, तो आप कैसे अपने जो शिक्षण विधि हैं उनमें चेंजमेंट कर सकते हैं, ठीक है, आपको पढ़ाने के ढंग में चेंजमेंट कर सकते हैं, ठीक है, जिससे जो बच्चा है वो चीज़ों को समझ सके, ठीक है, थोड़ा इनोवेटिव कर सकें आप चीज़ों को। तो वही लिखा है कि ICT जो होता है वो शिक्षक के शिक्षण शैली में नवीनता तथा नवाचार लाता है, ठीक है, इनोवेशन थोड़ा करके दिखाता है। फिर तीसरा पॉइंट है कि ICT शिक्षण अधिगम सामग्री यानी कि शिक्षण अधिगम में उपयोग आने वाली सामग्री के निर्माण तथा उसके सफल प्रयोग में यह अध्यापकों को सहायता प्रदान करती है, ठीक है। जो ICT होती है वो क्या करती है, तो शिक्षण अधिगम सामग्री किसे कहते हैं, ऐसी सामग्री जो शिक्षण अधिगम में यूज़ करता है टीचर, जैसे चौक है, डस्टर है, मॉडल है या ग्लोब है, ठीक है, चार्ट वगैरह, इन सभी को शिक्षण अधिगम सामग्री कहते हैं, ठीक है। तो इनके निर्माण में और इनके सफल प्रयोग में ये क्या करता है, टीचरों को हेल्प करता है ICT।
फिर फोर्थ पॉइंट है कि ICT शिक्षक को अनुदेशन, नियोजन, आकलन, मूल्यांकन, विद्यालय प्रबंधन तथा विद्यालय सामुदायिक संबंधों को बेहतर बनाने में सहायता करता है। तो ICT जो है वो किसमें हेल्प करता है टीचरों को? तो अनुदेशन में, नियोजन में, मतलब कि प्लानिंग जो टीचर करता है उसमें हेल्प करता है, किसी का आकलन करने में, मूल्यांकन करने में बच्चों का, ठीक है, विद्यालय प्रबंधन में मैनेज करने का पूरा, ठीक है, मैनेजमेंट में, तथा विद्यालय जो सामुदायिक संबंध होते हैं उनको बेहतर बनाने में सहायता करता है, ठीक है। तो ये ICT की मदद है, कैसे शिक्षक को व्यावसायिक विकास हो सकता है, क्या हेल्प कर सकता है, ठीक है, इन पॉइंट्स को आप लिख सकते हैं। अब शिक्षक के व्यावसायिक विकास के लिए ICT के कौन-कौन से साधन हैं, ठीक है, हमने ये तो देख लिया कि व्यावसायिक विकास करता है ICT, तो अब ICT के कौन से साधन हैं जिनकी मदद से शिक्षक का व्यावसायिक विकास होता है, ठीक है। तो पहला हो जाएगा आपका सोशल मीडिया नेटवर्क, ठीक है, दूसरा हो जाएगा वेब कॉन्फ्रेंसिंग, ठीक है, कि वेब कॉन्फ्रेंसिंग की मदद से दूर बैठे मीटिंग ले सकते हैं, बात कर सकते हैं, ठीक है। सोशल मीडिया के माध्यम से आप यूट्यूब आ जाता है, उसमें आपका फेसबुक आ जाता है, टेलीग्राम आ जाता है, इनकी हेल्प आप लेते हैं, ठीक है। तीसरा है कि ऑनलाइन वीडियो, ठीक है, ऑनलाइन वीडियो देखकर भी आप जो टीचर्स होते हैं वो चीज़ों को सीखते हैं, ठीक है, उसके बाद बच्चों को सिखाते हैं चीज़ों को। फिर है कि मॉक एग्ज़ाम जो होते हैं, ठीक है, जैसे हम लोग फुल फॉर्म है इसकी मल्टीपल ऑप्शन चेकिंग टेस्ट, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि मॉक एग्ज़ाम होते हैं, इसमें क्या होता है कि कई सारे ऑप्शंस होते हैं, आपको एक टिक करना होता है, तो ये भी ICT का ही एक वो है, ठीक है, जिसमें ओ एम आर सीट वगैरह आ जाती है, जो ऑनलाइन टेस्ट वगैरह हो रहे हैं। फिर है कि स्मार्ट बोर्ड, ठीक है, आजकल स्मार्ट बोर्ड चल रहे हैं, देख रहे होंगे आपने कई यूट्यूब चैनल्स पे देखोगे जो अमीर अमीर जो अच्छे अच्छे जो इंस्टीट्यूट चला रहे हैं उनके पास स्मार्ट बोर्ड होते हैं, ठीक है, उसमें आराम से लिखकर बच्चों को अच्छे से समझा सकते हैं। फिर है प्रोजेक्टर, तो प्रोजेक्टर वगैरह है, विकीपीडिया आप सभी जानते हैं विकीपीडिया क्या है, कोई भी चीज़ हम सर्च करते हैं तो विकीपीडिया हमें उसके बारे में नॉलेज देता है, ठीक है। सर्च इंजन जैसे गूगल, याहू, ये सारे आ जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे किसमें हेल्प करते हैं, तो व्यावसायिक विकास के लिए, टीचरों के व्यावसायिक विकास में हेल्प करते हैं, ठीक है। और ये सारे क्या हैं, तो ICT के साधन हैं, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के ये साधन हैं। इन पॉइंट्स को आप याद कर सकते हैं, ठीक है। जो भी साधन हैं इन्हें, इनके बारे में आप लिख लेंगे, बस आपको इनके पॉइंट नाम याद रखने हैं, ठीक है। Social media network, web conferencing, online video, mock exam, smart board, projector, Wikipedia, search engine, ठीक है, ये ICT के साधन हैं।
तो ये टॉपिक आपका यहीं पे कंप्लीट होता है। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video.